Hello everyone, this is Anirudh Walia. Aldehyde ketone में लेक्चर नंबर टू में आज अपन फिर से और Method of Preparation के बारे में बात करेंगे। लेक्चर नंबर वन में क्या बात की थी? कार्बोनिल कंपाउंड्स को प्रिपेयर करने की। अब स्पेसिफिकली किसकी बात कर रहे हैं? एल्डिहाइड को प्रिपेयर करने के स्पेसिफिक मेथड्स और कीटोन को स्पेसिफिक प्रिपेयर करने के मेथड्स, जिसमें सबसे पहला मेथड है रोजनमंड रिडक्शन। होता क्या है यहाँ पर, एसिड हैलाइड, एसिड हैलाइड को हम ट्रीट करवाते हैं H two in presence of, H two in presence of palladium barium sulphate की प्रेजेंस में, और बनने वाला कंपाउंड एक एल्डिहाइड होता है। नेमिंग रिएक्शन है, प्लीज आप इस चीज को दिमाग में भी रखेंगे, by the removal of H C L. Very important, acid halide को बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बोर्ड में जेई में बहुत बार पूछा जा चुका है। एसिड हैलाइड को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करने का जो मेथड है वो है रोजनमंड रिडक्शन। इतना बात अपन को पता लगा। स्पेसिफिक मेथड्स को आज अपन पढ़ने वाले हैं। Basically Stephen reduction, Stephen reduction भी पार्शियल रिडक्शन है। साइनाइड का, साइनाइड को जब अपन ट्रीट करवाते हैं S N C L two in presence of H C L, तो पहले जो कंपाउंड बनता है वो बनता है C H double bond N H, और फिर अपन इसका क्या करवा देते हैं, हाइड्रोलिसिस एच थ्री ओ प्लस। क्या करेंगे आप, इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, ओ और यानी एच ओ एच जोड़ देंगे। सोचो दो बॉन्ड ब्रेक कर रहे हैं, नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो एच लेगा, कार्बन क्या ले लेगा, ओ एच ले लेगा वाटर से। क्या आप देख पा रहे हैं, एक कार्बन पर दो ओ एच ग्रुप अनस्टेबल तुरंत निकल गया वाटर और बन गया क्या, एल्डिहाइड। बन गया क्या, एल्डिहाइड। यहाँ पर बेसिकली होता क्या है, मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा। S N C L two H C L के साथ जब रिएक्शन करता है तो टिन जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है S N C L four के अंदर। दो मोल एच सी एल के लेते हैं, ये प्लस फोर में चला गया और यहाँ से अपने दो नेसेंट हाइड्रोजन लिबरेट करता है। ये दो नेसेंट हाइड्रोजन इस कार्बन और हाइड्रोजन, कार्बन और नाइट्रोजन पर जाके अटैच हो जाते हैं। जब तो देखो आपको प्रोडक्ट में क्या मिल रहा है यहाँ पर, सी एच एन एच, एक एक हाइड्रोजन अटैच हो गया। नेमिंग रिएक्शन पार्शियल रिडक्शन है साइनाइड का। साइनाइड का पार्शियल रिडक्शन करने पर आपको एल्डिहाइड मिलता है। ये बात दिलो दिमाग में फिट कर लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है। कार्बोक्सिलिक एसिड में इसका कंप्लीट रिडक्शन पढ़ेंगे अपन। Next Reimer Tiemann reaction, phenolic aldehyde को अपन ऑब्टेन करते हैं। फिनोल वाले सेगमेंट में भी जब अल्कोहल फिनोल ईथर मैंने पढ़ाया, जब भी मैंने रिएक्शन के बारे में बात की थी, एक बार फिर से बात कर लेते हैं। फिनोल में जब हम chloroform in presence of KOH treat करवाते हैं, इसका मैकेनिज्म मैं अल्कोहल वाले चैप्टर में पढ़ा चुका हूं, जो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा।
ऑर्थो और पैरा वाला प्रोडक्ट मिलता है, कंपाउंड का नाम है सैलिसिlaldehyde। इस रिएक्शन में, रीमर टीमन रिएक्शन में इंपॉर्टेंट चीज क्या है फिर बता देता हूं। इलेक्ट्रोफाइल is, JEE main पूछ चुका है, C H C L two या sorry C C L two, dichlorocarbene है। इलेक्ट्रोफाइल क्या है अपने पास? डाइक्लोरोकार्बिन, सी सी एल टू। नाम क्या है इसका? डाइक्लोरोकार्बिन। डाइक्लोरोकार्बिन इलेक्ट्रोफाइल है इस रिएक्शन के अंदर। और हम लोगों ने यहाँ एल्डिहाइड की फॉर्मेशन कर ली है, किससे? फिनोल से। अभी देखो मैं आपको सारे Method of Preparation पढ़ा रहा हूँ, फिर मैं एक साथ आपको प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करवा दूंगा ताकि आपको फील आ जाएगा। बट मेन काम क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको ये सारे मेथड्स बाय हार्ट याद होने चाहिए। अब देखना साइनाइड का या नाइट्रिल बोल लो या साइनाइड, हम इसको ट्रीट करवाते हैं डाइबाल एच के साथ। डाई, डाइबाल एच क्या है? Di isobutyl aluminium hydride. Second step में क्या कर देते हैं? वाटर ऐड कर देते हैं। बनने वाला प्रोडक्ट क्या है? एक एल्डिहाइड है। रिड्यूसिंग एजेंट है, क्या है? डाइबल एच क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट। हम यहाँ लिखते हैं इसके बारे में, ये जो डाइबल भी लिखा रह सकता है या डाइबल एच भी लिखा रह सकता है। क्या है ये? नाम लिख लो इसका, di isobutyl, di isobutyl aluminium hydride, aluminium hydride. एक और चीज आप दिमाग में रखना दोस्त, आप इन सभी नोट्स को बहुत प्रॉपर बनाना। आप इन सबको करने के बाद अपने जेई के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, neet की, चाहे आप बोर्ड एग्जाम की, हर सेगमेंट में आए हुए सवाल आप बना पाएंगे। फुल मेरा ओपन आपको चैलेंज है कि आप कोई भी सवाल लगा लेना, आप हर सवाल बना पाएंगे। अगला देखो, फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करना है यहाँ पर। क्या है यहाँ पर, हम, मैं पहले लिखता हूं इसके बारे में, by oxidation of, by oxidation of methyl benzene, हम मिथाइल बेंजीन का ऑक्सीडेशन करते हैं एंड इट्स डेरिवेटिव, और उनके डेरिवेटिव भी हो सकते हैं, using, using chromyl chloride, using chromyl chloride. अच्छा, क्रोमाइल क्लोराइड क्या है? C R O two C L two, C R O two C L two, chromium plus छः में रहता है, याद रखना क्रोमियम प्लस छः में रहता है। मान लो मैं मिथाइल बेंजीन ले लेता हूँ, मिथाइल बेंजीन क्या? अरे टॉलवीन, और कोई नहीं, टॉलवीन। टॉलवीन में आप जब सबसे पहले C R O two C L two डाल रहे हैं in presence of carbon disulphide, तो एक क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनता है। क्या बनता है अपने पास? एक chromium complex O C R O और यहाँ पर एच सी एल टू। मैं लिखता हूँ क्रोमियम कॉम्प्लेक्स के बारे में।
H C L two, C R O H C L two whole two. हालांकि इस कॉम्प्लेक्स का अपने को बहुत ज़्यादा काम नहीं है, आपको तो फाइनल प्रोडक्ट याद रखना है। ये है क्या वैसे? क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स है। अभी हम मैकेनिज्म की बात नहीं कर रहे हैं। फिर आप नेक्स्ट स्टेप में, फिर आप नेक्स्ट स्टेप में इनका हाइड्रोलिसिस करेंगे और हाइड्रोलिसिस करने के बाद आपको जो मिलेगा वो बेंजल्डिहाइड मिलेगा। क्या मिलेगा? बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। और जान के आपको बहुत अच्छा लगेगा कि ये एक नेमिंग रिएक्शन है। नेमिंग रिएक्शन की लिस्ट में इसे याद रखना, इटार्ड रिएक्शन। क्या नाम है इसका? This reaction is known as Etard reaction. कई बार बोर्ड में पूछ लेते हैं राइट इटार्ड रिएक्शन, एक नंबर में पूछ लिया बस। तो टॉलविन से बेंजल्डिहाइड बनाने की रिएक्शन है। आप डायरेक्ट लिखना, आप चाहे क्रोमियम कॉम्प्लेक्स ना भी याद रख पाएं, आप चाहे क्रोमियम कॉम्प्लेक्स ना भी याद रख पाएं तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं दोस्त। डायरेक्ट टॉलविन में C R O two C L two डाला और बनने वाला कंपाउंड क्या? बेंजल्डिहाइड, डायरेक्ट चलेगा। अच्छा नेक्स्ट कौन सा नंबर था ये? अच्छा नंबर तो नहीं है अपने पास, कोई नहीं, हम अगली रिएक्शन देखेंगे। By oxidation of, by oxidation of, next method लिख रहा हूं ये, चलो एक बार इसकी नंबरिंग कर देते हैं ताकि याद रह जाए ना। यहाँ पर नंबरिंग हम कर देते हैं। ये मान लो नंबर वन हो गया Rosenmund reduction, number two Stephen reduction, number three ये रीमर-टीमन रिएक्शन, एल्डिहाइड बना रहे हैं अभी हम, number four from the nitrile and number five from the hydrocarbon, and this is number six by oxidation of methyl benzene, by oxidation of methyl benzene and its derivative. उसके डेरिवेटिव भी हो सकते हैं यूजिंग, मिलता जुलता है याद रखना, by using chromic oxide, by using chromic oxide यानी C R O three, chromium का oxide in acetic anhydride, acetic anhydride के साथ सी आर ओ थ्री की रिएक्शन करवाएंगे अपन, एसिटिक एनहाइड्राइड। इतना बात अपनों को पता लगा। कलर हम ले लेते हैं ब्लैक। मान लो हम टॉलविन के साथ ये रिएक्शन करवाते हैं, है ना, पहले टॉलविन के साथ, टॉलविन के साथ आपने रिएक्शन करवाई क्या, C R O three plus acetic anhydride, C H three C double bond O, O C double bond O C H three, क्या हो गया ये एसिटिक एनहाइड्राइड हो गया। हालांकि स्पेसिफिक टेम्परेचर कंडीशंस भी हैं, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अ, 273 से लगभग 283 केल्विन टेम्परेचर रहता है। अगेन आपको जानकर अच्छा लगेगा कि ये बनने वाला प्रोडक्ट भी क्या है, बेंजल्डिहाइड ही है। बनने वाला प्रोडक्ट क्या है, benzaldehyde. Next Gattermann Koch reaction, Gattermann Koch reaction. Gattermann अलग रिएक्शन है, गैटरमैन कोच अलग रिएक्शन है, कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना। होता क्या है, रिएक्शन लिखते हैं हम, बेंजीन और इट्स डेरिवेटिव, बेंजीन हो या उसके डेरिवेटिव हो, जब आप उसके अंदर carbon monoxide in presence of HCl और अपन आ, आगे क्या लेते हैं, एनहाइड्रस AlCl3, तो बनने वाला कंपाउंड क्या है, बेंजल्डिहाइड और सब्सटीट्यूटेड और सब्सटीट्यूटेड बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। ठीक है, बेंजीन है, मान लो बेंजीन ले लिया, बेंजीन में आपने carbon monoxide in presence of HCl डाला, एनहाइड्रस AlCl3 के साथ बनने वाला प्रोडक्ट आप बनाएंगे बेंजल्डिहाइड। देखो मैं सात मेथड्स आपको बता चुका हूं स्पेसिफिकली एल्डिहाइड बनाने के। लेक्चर नंबर वन में मैं आपको नौ मेथड्स बताए थे कार्बोनिल कंपाउंड बनाने के, जहां आप एल्डिहाइड भी बना सकते थे, कीटोन भी बना सकते थे। अभी अपन लोगों ने क्या पढ़े, स्पेसिफिक एल्डिहाइड बनाने के मेथड्स। आइए दोस्त, आप सबका इंतजार है और अब हम बात करते हैं स्पेसिफिक मेथड्स को उनकी जिनसे हम बनाएंगे हमारा प्यारा कीटोन। आइए तो दोस्त, अब हम कीटोन बनाने के मेथड्स की बात करने जा रहे हैं। क्या आप सब तैयार हैं? नोट्स को बहुत खूबसूरत बनाना ताकि हर सवाल, हर सवाल आपसे बने, कोई ऐसा सवाल ना रहे जो आपसे ना बन पाए। पहला मेथड हम पढ़ेंगे यूजिंग एल्केनॉइल क्लोराइड या एसिड हैलाइड भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये alkanoyl chloride and di alkyl cadmium, di alkyl cadmium बनता क्या है, कीटोन। अब ये जो स्पेसिफिक मेथड्स मैं आपको पढ़ाऊंगा ये स्पेसिफिकली कीटोन बनाने के ही मेथड्स हैं। क्या बनाने के मेथड्स हैं, कीटोन। डाई एल्काइल कैडमियम ले लिया है ना, ये आर डैश को अलग कर लिया मैंने, तो बनेगा क्या, कीटोन। नो डाउट कीटोन बनेगा plus alkyl cadmium chloride side product R C D C L. क्या है ये, एल्काइल कैडमियम क्लोराइड। इतना बात अपनों को पता लगा क्या? इतना बात अपनों को पता लगा? आइए थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब मान लो कि किसी का मन करे कि सर मैं दो मोल ले रहा हूँ ये एसिड हैलाइड के, ट्रीट करवा रहा हूँ कैडमियम के साथ, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं, आपको दो मोल कीटोन मिल जाएगा। आपको क्या मिल जाएगा, दो मोल कीटोन मिल जाएगा plus C D C L two बाहर, कैडमियम क्लोराइड बाहर। क्या, कैडमियम क्लोराइड बाहर। नेक्स्ट मेथड, नेक्स्ट ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और एरोमेटिक वाले सेगमेंट में आप इसको दोबारा भी देखेंगे। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है बेसिकली, ये क्या है, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन।
फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन, और उसमें भी ये क्या है, असाइलेशन। हम असाइलेशन करने जा रहे हैं, घबराना मत, आसान है, घबराओगे तो कैसे काम चलेगा। बेंजीन की रिएक्शन, बेंजीन की रिएक्शन मैं एसिड हैलाइड के साथ करवा रहा हूं in presence of dry AlCl3 या एनहाइड्रस AlCl3 भी लोगे तो भी चलेगा। करना क्या है, आप मन ही मन आंखों से देखें, आप मन ही मन आंखों से देखें, क्या आप देख पा रहे हैं बेंजीन पे लगा H और Cl हट गए, और ये वाला सेगमेंट मैं कलर से हाईलाइट करता हूं इसको, ये ले लेते हैं येलो सा, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ आकर अटैच हो गया है। और आपको जान के और अच्छा लगेगा और आनंद भी आएगा कि इस कंपाउंड का आप कॉमन नेम भी याद रखेंगे, नाम है acetophenone. Acetophenone, this compound is acetophenone. अब देखो आपको मजा आएगा, डायरेक्ट प्रोडक्ट आप खुद बनाने वाले हैं, मैं हेल्प नहीं करूंगा, बिल्कुल भी नहीं करूंगा। सर थोड़ी सी, अरे थोड़ी सी क्या, बिल्कुल भी नहीं मतलब नहीं, अरे सर हम बना देंगे। अच्छा चलो आप ये मेरे को बताओ, कंपाउंड है ड्राई AlCl3 की प्रेजेंस में, सर बहुत आसान, HCl हटाओ, HCl हटाओ, और फिर क्या, बेंजीन के साथ C double bond O C six H five, क्या ये सी सिक्स एच फाइव यही है? कंपाउंड बन गया, एक कीटोन बन गया, और इसका कॉमन नेम आप याद रखेंगे, बहुत बार पूछता है एग्जामिनर, क्या करता है, बहुत बार पूछता है, एसिटोफिनोन, बेंजोफिनोन भैया बहुत कॉमन है, एग्जामिनर सवाल में परेशान कर सकता है, तो प्लीज इनका नाम याद रखना। मैं लिख देता हूं, याद रखना। प्रिपरेशन, अरे प्रिपरेशन भूल जाओ तो भी चलेगा, नाम याद रखना, उनका कंपाउंड का फॉर्मूला भी याद रखना, प्लीज मेरे लिए कर लेना, अरे और किसी के लिए नहीं। अरे सर आपने कहा है तो पक्का पक्का करेंगे। अब ये वाला चीज देखो, एक मजा आएगा आपको। मैं COCl2 लिखता हूँ, देखना मैं आपको पहले डायरेक्ट रिएक्शन लिख के दिखाऊंगा, फिर आपको थोड़ा सा अप्रोच लिखना सिखाऊंगा। मैं बनने वाला प्रोडक्ट बेंजोफिनोन बनाऊंगा, बनने वाला प्रोडक्ट क्या है, बेंजोफिनोन। COCl2 डाला है, बेंजोफिनोन बनाया है। अच्छा हाँ, हर केस में HCl तो बाहर ही निकल रहा है, ठीक है, निकल जाने दो इसे। अब ये बना कैसे है, बहुत सारे लोगों के मन में ख्याल आता है, बहुत सारे लोगों के मन में ख्याल आता है। तुमने वो, वो वाली मूवी देखी है क्या, जय वीरू की, कौन सी थी वो, शोले, शोले मूवी। हाँ सर देखी है। अरे फिर तो तुम बहुत आसानी से सीख पाओगे। तुमको याद है, तुमको याद है बेचारी बसंती को, अरे यार बसंती को थोड़ा अच्छा सा बनाते हैं यार, ऐसे कैसे हेमा मालिनी जी नाराज हो जाएंगी।
अरे हाँ सर, धर्मेंद्र जी भी नाराज हो जाएंगे, आपको पकड़ के कूटेंगे। अरे सही बात है। अरे बस यार अब तुम समझ लो। आपको याद है बसंती के हाथ बांध रखे थे? बसंती नहीं, अरे ये तो जय वीरू के बांधे थे। अरे धर्मेंद्र जी के हाथ बांध रखे थे, जय जय थे या वीरू थे, कोई भी थे। और अब यहाँ पर क्या हुआ था? अरे हाँ सर, वो जय जय के हाथ बांध लिए थे और बसंती डांस कर रही थी, ऐसा सीन था ना, कितने आदमी थे वो वाला, गब्बर वाला सीन, शोले वाली मूवी का। बस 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 इतना ही याद रखना, इतना ही याद रखना। ये देखो, ये देखो, C double bond O C L two, C O C L two बन गया, C O C L two बन गया। ये हमारा जय था या वीरू था भैया, कमेंट करके बता देना, मेरे को याद नहीं। मैं धर्मेंद्र जी की बात कर रहा हूँ, धर्मेंद्र जी, समझना चीजों को, जय थे या वीरू थे मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है। कौन आएगा? आपकी नजरें, क्या आपकी नजरें बहन जी को देख पा रही हैं? ये है हमारी, ये है हमारी प्यारी बहन जी। बहन जी कौन? अरे बेंजीन, और कौन? एच सी एल हटाओ, एच सी एल हटाओ, एच सी एल हटाओगे तो क्या आपकी नजरें, क्या आपकी नजरें बेंजोफिनोन बना पाएंगी? क्या आपकी नजरें बेंजोफिनोन बना पाएंगी? अरे सर सही बोले, धर्मेंद्र जी के हाथ यहां से हटाओ, एच सी एल हटाओ हटाओ और बेंजीन को लगाओ, बन गया कंपाउंड बेंजोफिनोन। यानी एक इंपॉर्टेंट और मजेदार बात, यानी बेंजीन यहाँ एक्सेस में लिया होगा और कोई पूछ ले कितने मोल लिए होंगे बेंजीन के, तो खुल के बता देना। जय वीरू जी वाली जोड़ी को याद करना, शोले मूवी को याद करना, दो मोल बेंजीन के लिए होंगे, एक मोल सी ओ सी एल टू के साथ, और बन गया होगा, और बन गया होगा बेंजोफिनोन। क्या आप इस सेगमेंट को सीख पाए हैं? क्या आप इस सेगमेंट को सीख पाए हैं? प्लीज मुझे बता दो। सर हम तो सीख गए, आप आगे बढ़ें। अरे वाह यार, आनंद तो आ रहा है, हर चीज आपके कब्जे में होगी, हर चीज आप बेहतरीन सीखने वाले हैं। हम अगले सेगमेंट की बात करते हैं, थर्ड नंबर, और इस पे 100-200 बार टिक कर लेना, 5 बार तो मैं स्टार लगाऊंगा ही, क्योंकि इंपॉर्टेंट इतना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। By acid hydrolysis, by acid hydrolysis followed by, followed by heating of beta keto ester. Sir ये क्या नाम बड़ा खतरनाक लग रहा है। अब काहे डरते हो भैया, हम है ना। C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five. एक एक चीज को बहुत प्यार से समझना, बहुत प्यार से।
क्या एस्टर दिखा? ये नाम में एस्टर दिखा? हाँ सर ये रहा एस्टर। ये अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन। क्या बीटा कार्बन पे आपको कीटोन दिख रहा है? क्या आपको बीटा कार्बन पे कीटोन दिख रहा है? हाँ, और एस्टर फंक्शनल ग्रुप है। क्या बीटा कार्बन पे कीटोन, तो बीटा कीटोन, एस्टर के साथ नाम हो गया बीटो कीट, बीटा कीटो एस्टर। कितना तो आसान था, कितना तो आसान था। सबसे पहले बीटा कीटो एसिड का, बीटा, बीटा कीटो एस्टर का आप क्या करते हैं? हाइड्रोलिसिस। आप जब हाइड्रोलिसिस करते हैं तो आप इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है तो वाटर से क्या लेगा? एच लेगा। तो कार्बन क्या लेगा? कार्बन क्या लेगा सर? OH लेगा, जाने को ही देगा। तो ये एसिड बना लेगा। ये क्या बना लेगा? एसिड बना लेगा। अच्छा और प्रोडक्ट सर ये C two H five O H ethanol side में, हाँ हमें इससे काम नहीं था। सर एक बात बताएं, हमारे मन में ख्याल आ रहा है ये अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन, क्या इस कंपाउंड का नाम बीटा कीटो एसिड हो गया क्या? अरे यार आप तो सीख गए हो। एस्टर के बीटा कार्बन पे, एस्टर वाले फंक्शनल ग्रुप में बीटा कार्बन पे यदि कीटो लगा था तो बीटा कीटो एस्टर, एसिड के बीटा कार्बन पे आपने कीटो लगा दिया तो बीटा कीटो एस्टर। आसान है या नहीं है? आसान है सर यार, घबराते क्यों हो? अरे घबरा तो आप रहे हो। अब देखना जब हम हीट करेंगे, जब हम हीट करेंगे तो आपको करना क्या है? गैस रिलीज करनी है। CO2 गैस आप हटा देंगे। जब आप यहां से, जब आप यहां से CO2 हटाएंगे तो CH2 के साथ एक H और आ जाएगा। क्या आप देख पा रहे हैं ये कीटोन बन जाएगा आपका प्यारा। अरे हाँ सर, CO2 का हो गया रिमूवल, बन गया कीटोन, और इस कंपाउंड का कॉमन नेम होता है एसीटोन। कंपाउंड का कॉमन नेम क्या है? एसीटोन। आपने क्या किया? By acid hydrolysis followed by heating of beta keto ester. Beta keto ester का पहले हाइड्रोलिसिस किया और फिर, फिर क्या किया आप लोगों ने? हीट कर दिया। क्या रिमूवल हो गया? CO2 का रिमूवल। आप यहाँ पर मैकेनिज्म सीखना प्लीज, आप यहाँ पर मेरे साथ क्या सीखेंगे? मैकेनिज्म। सर हम तैयार हैं भाई, 100-200 बार मैंने टिक करने के लिए बोला है तो इंपॉर्टेंट तो है ही। अब देखना मैं बीटा कीटो एस्टर को कुछ नए ढंग से लिखूंगा, क्योंकि लिखने की भी एक कला है, है ना? कला है या नहीं है बताओ? कौन है ये? ये है beta keto ester, beta keto acid. ये अल्फा कार्बन है, अरे ये बीटा कार्बन है, दिख तो गया। अरे हाँ सर, अब देखो होगा क्या, मैं कलर करता हूँ चेंज ताकि आपको आए आनंद। क्या आपकी नजरें, क्या आपकी नजरें ये देख पा रही हैं? मैं चलो एक बार वो लिखता हूँ, फिर आपकी नजरें देख पाएंगी। सर हमारी नजरों से कुछ नहीं बचता। अरे हाँ हाँ हमें पता है आपकी नजरों से कुछ नहीं बचता।
पर फिलहाल आपकी नजरें यहीं रहनी चाहिए। क्या आप, क्या आप कभी ये देख पाए हैं कि ये वाला बॉन्ड इधर माइग्रेट करेगा तो ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आएगा? माइनस, तो बगल वाला हाइड्रोजन ये इस पर अटैच हो जाएगा, यानी ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन को निहारेगा, तो ये वाले बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इधर माइग्रेट होंगे, ये वाले बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इधर माइग्रेट होंगे, तो ये वाले बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इधर माइग्रेट होंगे। क्यों इधर क्यों हो रहे हैं? क्योंकि जब ये पाई बॉन्ड इधर माइग्रेट किया तो इस कारण पे क्या है? प्लस, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर दे देगा। तो क्या ऐसा करने से आप सिक्स मेंबर्ड, ऐसा करने से क्या आप six membered cyclic transition state देख पाए? सिक्स एम टी एस बनता है, six membered cyclic transition state, यानी बीटा कीटो एस्टर की हीटिंग में आपको क्या मिलता है? Six membered cyclic transition state मिलता है। अब क्या आपकी नजरें देख पाई हैं? क्या अब आपकी नजरें देख पाई हैं? यहां से मैं कलर फिर चेंज करता हूं, ये वाला, ये वाला पार्ट एज ए CO2 निकल जाएगा, ये वाला पार्ट एज ए CO2 निकल जाएगा, प्लस अब देखना ये C H three as it is, ये C H three as it is, colour dark ही कर लेते हैं यार, ये हो गया सी एच थ्री, ये वाले कार्बन, ये वाला कार्बन ये रहा। अब इन दोनों कार्बन्स के बीच क्या डबल बॉन्ड बन गया? क्या इन दोनों कार्बन्स के बीच डबल बॉन्ड बन गया? और ये वाले ऑक्सीजन ने, ये वाले ऑक्सीजन ने H को ले लिया। सर ये तो इनोल फॉर्म है। अरे तो कीटो इनोल टोटोमेरिज्म होगा, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म होगा तो ये कीटोन में कन्वर्ट होगा, तो ये किसमें कन्वर्ट होगा? कीटोन में। क्या आप प्रोसेस देख पाए? CO2 निकलने का भी एक अंदाज है, यूं नहीं कि जब मन किया निकाल दिए। किस तरह से निकला है मैंने आपको मैकेनिज्म बताया है। बीटा कीटो एसिड्स का हीटिंग करने पर CO2 का आप क्या करेंगे? रिमूवल करेंगे और क्या बनाएंगे? प्रोडक्ट बनाएंगे। क्या इतना बेसिक थीम अपनों को पता लगा है? बोलो। हाँ सर, ये वाला चीज़ तो अपने को क्लियर हो गया है। वापस से चाहे, वापस से चाहे आपको कोई भी सेगमेंट में डाउट है तो प्लीज़ आप पूछ लें और देख लें। सर अभी तो पूछे कैसे? अरे कमेंट करके पूछ लेना, किसी भी सेगमेंट, सेगमेंट में डाउट आए तो प्लीज़ आप पूछ सकते हैं, है ना। जो जो चीज़ें आप सीखते जा रहे हैं उसको बहुत बढ़िया ढंग से सीखें ताकि हर चीज़ आपकी हो जाए। क्लियर है ये वाला बात अपना को? क्या अब हम, क्या अब हम थोड़ा सा आगे चलें? हम्म, आइए अब एक और सेगमेंट की तरफ आगे बढ़ते हैं और ये हीटिंग वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, इस पे स्टार मार्क जरूर करना। नेक्स्ट मेथड, ये कौन सा नंबर था? ये था थर्ड, ओके फोर्थ। अब ये फोर्थ वाला नंबर देखना, फ्रॉम नाइट्राइल्स, फ्रॉम नाइट्राइल्स।
है ना। यहाँ होता है कि ग्रिग्नार्ड के साथ आप बेसिकली ट्रीट करवाते हैं, नाइट्राइल है, ट्रीट करवा रहे हैं आप, आर डैश कर लेता हूँ और ये R M G B R, Grignard reagent. Always remember, alkyl या अराइल वाले पार्ट पे हमेशा पार्शियल माइनस, मैग्नीशियम पे हमेशा पार्शियल प्लस। ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर माइग्रेट करेगी, क्यों? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, नाइट्रोजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा, कार्बन पे प्लस आएगा तो ये आर इस कार्बन के साथ अटैच होना चाहेगा, तो क्या आर डैश सी, इस कार्बन पे क्या लग गया आर, डबल बॉन्ड बन गया, नाइट्रोजन पे माइनस आया होगा तो M G B R attach हो गया। बोलो क्या दिख रहा है अपने को? फिर आपने क्या किया, हाइड्रोलिसिस। जब आप, आप मुझे बताओ, आप जब हाइड्रोलिसिस करेंगे तो क्या करेंगे, नाइट्रोजन और मैग्नीशियम वाले बॉन्ड को तोड़ेंगे। नाइट्रोजन और मैग्नीशियम वाले बॉन्ड को आप तोड़ेंगे तो H आ जाएगा यहाँ पर। बनने वाले कंपाउंड का एक नाम है कीटिमाइन, किटीमाइन बोल देते हैं इसको कई बार, किटीमाइन। सर अब हम समझ गए, क्या समझ गए आप? हम इस किटीमाइन का फिर से हाइड्रोलिसिस कर देंगे। आप जब इस किटीमाइन का फिर से हाइड्रोलिसिस करेंगे तो देखो क्या होगा, तोड़ फोड़ मचा दो, कुछ नहीं करना, बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वाटर से H plus ले लेगा, ये भी दो बॉन्ड है तो दो बार ऐसा काम होगा। एक कार्बन पर, फिर बोल रहा हूँ, एक कार्बन पर दो ग्रुप अनस्टेबल, तुरंत निकल जाएगा वाटर, यानी डबल बॉन्ड ओ बन गया। और क्या बना सर, नाइट्रोजन के पास एक H था, दो पहले से आ गए, यानी अमोनिया गैस का हो गया रिमूवल। क्या आप ये प्रोडक्ट देख पाए हैं? यानी बनने वाला कंपाउंड क्या है, कीटोन है। बनने वाला कंपाउंड क्या है, कीटोन है। अब मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो क्या आप खुले में एकदम बिना डरे डायरेक्ट प्रोडक्ट मेरे साथ लिखेंगे? बोलो क्या आप बिना डरे डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखेंगे क्या? हाँ सर, चलो तो मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। C H three C H two C triple bond N plus phenyl magnesium bromide, phenyl magnesium bromide. क्या करो आप, चलो एक एक स्टेप करते हैं, आइए आप और हम मिलकर एक एक स्टेप करते हैं, घबराओ मत। ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर माइग्रेट की, इस पे तो पार्शियल प्लस था, इस पे पार्शियल माइनस। क्या ये कार्बन इस कार्बन पे अटैच होना चाहेगा? C H three C H two इस कार्बन पे क्या ये रिंग आ गई होगी? और यहाँ डबल बॉन्ड एन, एन के साथ क्या लग गया होगा, एम जी बी आर। फिर आप क्या कर रहे हैं, आप हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, मैं डायरेक्ट हाइड्रोलिसिस कर रहा हूँ, तो आप ये वाले बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, आप ये वाले बॉन्ड को ब्रेक करेंगे। सर हमारी निगाहें, हमारी निगाहें ने देख लिया है, अरे हमें पता है तुम्हारी निगाहें टिकती कहाँ हैं, हैं? बन गया, बन गया कीटोन, बन गया कीटोन। वन फिनाइल प्रोपेनॉन इस कंपाउंड का नाम है। कंपाउंड का नाम क्या है, वन फिनाइल प्रोपेनॉन। लिख, चलो हम लिख देते हैं वन फिनाइल प्रोपेनॉन, प्रोपेन ऑन। क्या आप ये चीज़ देख पाए हैं? क्या आप ये चीज़ देख पाए हैं? मैंने कुछ ज़्यादा ए एन लिख दिया क्या? हाँ सर, आपने फ्लो में ज़्यादा लिख दिए, हटा देते हैं तो अब घर की सरकार है अपने तो। प्रोपेन ऑन। आप बेसिक थीम समझो ना, आप बेसिक थीम समझो, दोबारा आओ सर। ये वाले कार्ब, ये वाला कार्बन इसके साथ ये वाला आर अटैच कर दो और कीटोन बना दो। यही तो किया है, देखो यार, ये आर, ये आर डैश, ये आर, ये आर डैश, कीटोन ही तो बनाया है मैंने, और क्या किया है, और कीटोन ही आप लोगों को बनाना है। और आपको जान के और खुशी होगी कि हमने सारी मेथड ऑफ प्रिपरेशन मैंने आपको पढ़ा दी है, सारी मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़ा दी है। और अब मैं आपको थोड़ी सी ये फिजिकल प्रॉपर्टीज वगैरह बता देता हूँ। हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहती हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज, बट फिर भी चलो एक बार देख लेते हैं, एक पेज और ले लेते हैं, है ना। हेडिंग डाल लो फिजिकल प्रॉपर्टीज, अभी कंप्लीट कर लेते हैं इसको। छोटा सा पार्ट होता है, इसमें कुछ ज़्यादा होता नहीं है फिजिकल प्रॉपर्टीज में, ना ही कोई बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं। क्या है? मिथेनल, एल्डिहाइड है ना, मिथेनल क्या है? Gas at room temperature, room temperature पे क्या है? गैस है। इथेनल, इसका बड़ा भाई इथेनल, वो क्या है? वॉलेटाइल लिक्विड है, वॉलेटाइल लिक्विड, ठीक है। अगला point, other aldehyde and ketone, other aldehyde and ketones liquid है या सॉलिड है रूम टेम्परेचर पे, लिक्विड और सॉलिड एट रूम टेम्परेचर। ये तो, ये तो जनरल पॉइंट्स थे। अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बात करूंगा। बॉइलिंग पॉइंट ऑफ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्त, याद रखना। Boiling point of aldehyde and ketones are higher, are higher than those of hydrocarbons. Hydrocarbons जो होते हैं ना, कार्बन और हाइड्रोजन वाले, उनके कंपैरिजन में इनका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा रहता है, even higher than those of hydrocarbons and ethers of, and ethers of comparable molecular mass. मान लो सेम मॉलिक्यूलर मास वाले को हम कंपेयर कर रहे हैं, तो एल्डिहाइड कीटोन्स का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा मिलेगा आपको किससे? हाइड्रोकार्बन या ईथर से। क्या आप ये चीज़ दिमाग में फिट कर लेंगे?
आइए अब किसी के मन में आ रहा होगा सर रीजन क्या है, weak molecular association in aldehyde and ketones arising out of dipole dipole interactions. इनके अंदर क्या मिलता है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन मिलता है, जिसके कारण इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आता है। नेक्स्ट एक और मजेदार पॉइंट है सर, यदि हम इनका कंपैरिजन अल्कोहल वगैरह से करें तो, हाँ ये इंपॉर्टेंट पार्ट है कि बॉइलिंग पॉइंट ऑफ एल्डिहाइड और कीटोन्स हाइड्रोकार्बन और ईथर से तो ज्यादा है बट अल्कोहल से कम है। तो boiling point of aldehyde ketones are lower than those of alcohols of similar molecular masses. Molecular mass same है, मान लो कंपेयर कर रहे हैं हम, तो अल्कोहल से इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या रहेगा, कम रहेगा। रीजन, अरे रीजन आप खुले में बोल सकते हैं, आपको रीजन दिख जाएगा। क्या है रीजन, क्या है रीजन, अब्सेंस ऑफ रीजन लिख लो, कभी बोर्ड में पूछ लें। Reason absence of H bonding, absence of H bonding in in aldehyde and ketones. Aldehyde and ketones में एच बॉन्डिंग कोई होती है, जिसके कारण इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, कम है। क्या इतना बात अपनों को पता लगा, क्या इतना बात अपनों को पता लगा? तो ये सारी छोटी-छोटी बातें रही और इसी के साथ हम लोगों ने आज लेक्चर टू में क्या-क्या सीखा है, method of preparation of aldehydes, ketones और छोटी-छोटी फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोगों ने आज के इस सेगमेंट में जाना है। ठीक है, तो केमिस्ट्री के लगभग सारे चैप्टर्स एक्सक्लूसिवली मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को प्लीज़ आप एक बार चेक कर सकते हैं, कोई पर्टिकुलर चैप्टर आपको पढ़ना है तो, है ना। और हर चैप्टर की मैंने प्लेलिस्ट तैयार कर रखी है, आप उन्हें देखें, पढ़ें और आनंद उठाएं। Till then stay safe, bye bye, take care.